आज हम बनाएंगे क्रीमी butter garlic chicken. ये देखने में जितना टेम्पटिंग है, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। बनाना बेहद आसान, quick and easy chicken starter recipe ज़रूर ट्राई करिएगा। और रेसिपी अच्छी लगे ना तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए बनाते हैं butter garlic chicken. तो यहाँ पर मैं आ गई हूँ किचन में कुछ तैयारी करने के लिए। तो यहाँ पर मैंने ऑलमोस्ट 500 ग्राम के आसपास chicken ले लिया था, जिसको मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। मैंने तो बोनलेस पीसेस ही इस्तेमाल किए थे, आप इसके जगह पे नॉर्मल बोन्स वाले पीसेस भी ले सकते हैं। और इसको हम सबसे पहले मैरिनेट कर लेंगे। अगर आप इसको 10 मिनट के लिए मैरिनेट कर लेंगे ना तो इससे ये बहुत अच्छे से अंदर बाहर मैरिनेट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने एक टेबल स्पून इसमें अदरक लहसुन ऐड किया है। तकरीबन एक चौथाई छोटा चम्मच मैंने ऐड किया था soya sauce. ये डार्क soya sauce है, अगर आपके पास लाइट वाला है ना तो आप थोड़ा ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। आधा चम्मच मैंने लिया था vinegar, अगर आपके पास नहीं है तो नींबू का रस आप ऐड कर सकते हैं। आधा चम्मच लिया था मैंने काली मिर्च का पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। थोड़ा सा नमक भी ऐड कर लेना है आपने। मैक्सिमम इसको 10 मिनट के लिए ही मैंने मैरिनेट किया था। आपके पास टाइम है तो आप ज़्यादा भी रख सकते हैं, क्वांटिटी बहुत ज़्यादा वैसे नहीं थी। यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लिया है इसमें। ऑयल गर्म हो जाए तो फ्लेम लो कर लें और chicken हमने ऐड कर लेना है। साथ साथ थोड़ा सा मैंने पानी ऐड कर लिया था because बहुत ज़्यादा ड्राई था ये, मैंने इसमें अंडा दही कुछ भी ऐड नहीं किया था। तो ऐड करके आपने इसको ना अच्छे से मिक्स कर लेना है। बोनलेस chicken के पीसेस बहुत जल्दी कुक हो जाते हैं, तो लो फ्लेम पे इसको कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ दें ताकि chicken टेंडर हो जाए। बीच में मैंने खोल कर एक बार इसको चला लिया था, आप देख सकते हैं तेज़ी से उबल रहा है ये। तो इसको मीडियम फ्लेम पे छोड़ देते हैं ताकि ड्राई हो जाए। यहाँ पे मैंने gravy के लिए ना थोड़ा सा cornflour इस्तेमाल किया है। तो एक टेबल स्पून लिया था मैंने और इसमें तकरीबन आधा से पौना कप पानी ऐड कर ले और इसको बहुत अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है। cornflour नीचे तले पे जाके बैठ जाता है तो मिक्स करके साइड में रख दें। यहाँ देखिए chicken में अभी भी पानी है और ऑलमोस्ट 90% टेंडर हो गया है। तो थोड़ा सा मैंने फ्लेम हाई कर लिया है और इसको आपने ड्राई कर लेना है। chicken अच्छे से फ्राई हो गया है, ऑयल सेपरेट हो गया है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट पर। अब यहाँ पे क्योंकि हम butter garlic chicken बना रहे थे इसलिए मैंने अमूल बटर का इस्तेमाल किया है। बस एक टेबल स्पून ऐड किया था। अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा ऐड कर सकते हैं उसके अंदर। बस थोड़ा सा बटर मेल्ट हो जाए ना, फिर हम इसमें ऐड कर देंगे दो टेबल स्पून भर के बारीक चॉप किया हुआ लहसुन। दो गाढ़ लहसुन की ली थी मैंने, उसको पील करके बारीक चॉप कर लिया है। मीडियम फ्लेम पे इसको चला ले जब तक लाइट गोल्डन नहीं हो जाता है। बहुत ज़्यादा बिल्कुल कलर चेंज नहीं करना है वरना उसका टेस्ट ख़राब हो जाता है। बस फ्लेम लो कर ले और ये cornflour का जो हमने मिक्सचर बनाया था ना पानी ऐड करके, वो ऐड करके मिक्स कर ले। ये बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है इसलिए आपने चलाते रहना है ताकि गुठलियाँ नहीं पड़े इसके अंदर। और फिर आपने थोड़ा सा पानी ऐड कर लेना है उसकी gravy एडजस्ट करने के लिए। साथ में थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, अगर आपके पास सफ़ेद मिर्च है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा नमक ऐड किया था मैंने gravy के हिसाब से। एक चौथाई छोटा सा चम्मच मैंने ऐड किया था soya sauce. आपने ज़्यादा ऐड नहीं करना वरना कलर gravy का ना बिल्कुल ब्राउन हो जाएगा। और बहुत थोड़ा सा मैंने कुछ कतरा vinegar का ऐड करा था। अच्छे से मिक्स कर लें इसको।
फ्लेम बिल्कुल लो करना है। अगर आपके पास स्प्रिंग ऑनियंस अवेलेबल है तो आप यहाँ पे इस समय पर ऐड कर सकते हैं। मेरे पास आज अवेलेबल नहीं था तो मैंने पहले chicken ऐड कर लिया है और उसको gravy के साथ पहले मिक्स कर लिया। साथ साथ यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड किया है। क्रीम ऐड करेंगे, मैंने तो अमूल का क्रीम इस्तेमाल किया था। आप इसके जगह पर जो घर की जमी हुई मलाई आती है ना, वो भी ऐड कर सकते हैं। दो टेबल स्पून ऐड कर लें और अच्छे से मिक्स कर लें। इससे बहुत क्रीमी सा टेक्सचर आएगा, कलर भी बहुत अच्छा आएगा। मिक्स कर लें इसको। थोड़ा सा कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए मैंने पानी ऐड करा है, क्योंकि हम इसको तीन से चार मिनट कुक करेंगे, फिर ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। तो बस कवर करके पाँच मिनट कुक कर लेते हैं, ताकि ऑयल थोड़ा सरफेस आउट हो जाए ऊपर। तो ये देखिए ऑयल सरफेस आउट हो गया है, इसको अच्छे से मिक्स कर लें। बहुत ही क्रीमी, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुआ था। आप इसको राइस के साथ सर्व करिएगा, I am sure आपको ये बहुत पसंद आने वाला है। तो बस गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पर ऑफ़ कर लिया है। मैंने थोड़ा सा हरा धनिया और ऐड कर दिया था। आप इसके जगह पे पासली भी ऐड कर सकते हैं, उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो बस इसको सर्व कर लेते हैं। तो है ना सिंपल सी रेसिपी, ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये recipes कैसी लगी। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलती हूँ एक और नई और ताज़ा रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care. Bye.